हेलो फ्रेंड, गांव में बनने वाला ये सिंपल सा house plan है, जो कि हमने eight feet into forty feet पे बनाया है इस प्लान को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये टू बी एच का प्लान है। एंट्री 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 हमने थ्री फीट फोर फीट आप रख सकते हैं। इसका साइज, एंट्री का size three feet four feet आप रख सकते हैं। तो ये हमने ten feet into seven feet four inch रखा है, जो कि ये हमने लिया है bedroom, bedroom, waiting room, waiting room रहेगा, इसे आप ले सकते हैं। फ्रंट के साइड है, यहाँ पे डोर हो जाएगा दिस साइड, इस बेडरूम का डोर थ्री फीट के। ये स्टेयर आप दिस साइड से थ्री फीट का स्टेयर, दिस साइड भी थ्री फीट। ऐसे ही टॉयलेट बाथ के ऊपर से ये स्टेयर जाएगा, जो कि हमने साइज रखा है दिस साइड फाइव फीट। ये हमने अभी फाइव फीट लिया है और ये स्टेयर टॉयलेट बाथरूम लेके ज़्यादा हो जाएगा। दिस साइड हमने सिक्स फीट रखा है इसका साइज टॉयलेट बाथ, बाथ का। यहाँ पे हमने डोर लिया है, ये डोर हो जाएगा, जो कि दिस साइड हमने साइज लिया है फोर फीट। काफ़ी छोटा सा प्लान है, तो छोटा सा सभी चीज़ हो रहा है। यहाँ पे थ्री फीट हमने साइज लिया है, ऐसे ही थ्री फीट जीरो इंच ये भी रहेगा। ओपन किचन हमने लिया है, यहाँ पे ओपन किचन, किचन ये ओपन किचन रहेगा, जो कि इसका साइज हमने लिया है। दिस साइड तो फोर फीट रहेगा, ओपन रहेगा तो, तो आपका सेवन फीट फोर इंच रहेगा। टोटली हमने ओपन लिया है और ये वॉल लेके मैं, मैं बता रहा हूँ। और सेवन फीट दिस साइड हमने साइज रखा है इसका। नेक्स्ट ये बेडरूम, बेडरूम सेकेंड, इसका size seven feet four inch into ten feet zero inch, ये साइज हमने लिखा लिया है। तो यहाँ पे डोर हो जाएगा, ये डोर रहेंगे थ्री फीट के। विंडो लिया है, विंडो, विंडो वेंटिलेटर, ऐसे ही विंडो और वेंटिलेटर लिया। फ्रंट के साइड थोड़ा अच्छा सा विंडो का डिज़ाइन के साथ ये लिया। तो ये हमने कॉलम रखा है, first column, second, third, four, five six seven eight nine और ये टेन। टेन कॉलम हमने लिया है, जो कि साइज़ भी ten inch into ten inch रखा है। छः सरिया टी ट्वेल्व एम एम का, या आप चार भी ट्वेल्व एम एम का प्रोवाइड करें, कोई दिक्कत नहीं है, चार प्रोवाइड करके बनाएं। इसमें बिल्डिंग कॉस्ट पड़ जाएगी, बिल्डिंग कॉस्ट फोर लाख। कोई भी house plan बनवाना हो तो संपर्क कर सकते हैं।